Hello everyone, welcome to sleepy classes, कैसे हैं आप लोग, hopefully अच्छ होंगे तो आज कवर करेंगे 5 minutes में एक बहुत important news और news क्या है कि recently government of India ने एक certification of authenticity जो है वो जारी किया है किसके लिए jute products के लिए, in the form of jute mark India logo होए कि ये एक तरह का logo होगा, जो कि इंडिया में जितने भी jute products हैं चाहे वो domestic market में sell हो या export हो, उस पर ये logo लगेगा और ये उस product के authenticity के बारे में बताएगा अब देखी क्या है, ये जो jute mark India scheme है ये government of India ने जो है इसको start किया है to provide collective identity and assurance regarding origin and quality देखी jute products जो है, इंडिया में, इंडिया जो है largest jute producer है लेकिन सबसे बड़ा issue क्या आता है, कि इसके जो products के quality होते है उसका assurance नहीं हो सकता है, इसके वैसे इनका exports भी बहुत जादा नहीं हो पा रहा था तो जैसे ही है scheme आएगा, इसके थ्रू जो है, एक certification होगा एक logo provide किया जाएगा, तो एक authenticity पता चलिएगा कि ये product कहां से आ रहा है इसका origin क्या है और इसका quality क्या है, जैसे आप सुनते होंगे geographical indicator जो GI tag होता है, वो भी इस तरह से दिया जाता है कि ये product कहां से origin हो रहा है ये authentic product है, तो उससे क्या होता है कि उसका export chances ये chances of export या फिर domestic market में भी जो sales है वो बढ़ जाता है, ठीक है अब इसके बारे में थोड़ा देखते हैं, जो ये अभी हमने देखा, जो ये logo है ये already ये जो GMI scheme है, ये already implemented है, एक umbrella scheme चल रहा है for promotion of jude products in the country, jude sector को promote करने के लिए और इसमें financial year जो अभी recently budget पेश हुआ था, 2022 से 2026 में इसमें financial outlay कितना दिया गया है, 485 करोड, तो ये भी आपसे question पूछा सकता है कि ये कि scheme के अदर, तो basically जो umbrella scheme चल रहा है, jude sector के अदर उसके अंदर ही एक GMI scheme जो है, वो चल रहा है, ठीक है अब चल आगे देखते है, इसमें होगा क्या कि देखी, इसमें QR लगा रहेगा अब एक हर jude label में जो भी product है, उसके related QR लगा रहेगा और अगर QR को customer scan करेगा, तो उसको सारा चीज जो है, वो पता चल जाएगा कि ये product कहां से आया है, इसका producer कौन सा है, ठीक है और भी जो जो informations जो की crucial है for their selling, वो सारा जो है इस QR में container रहेगा, तो ये बहुती advanced तरीका है और बहुती अच्छा तरीका है और innovative तरीका है for promotion of jude products, ठीक है, अब इसको implement कौन करेगा, इसका nodal agency कौन होगा, तो national jude board जो की आप जानते है, ministry of textile के अंदर आता है और national jude board जो है, वो nodal agency होगा for the promotion of jude and jude products in India and global markets, even global market में भी jude products को जो भी support चाहिए होगा, वो national jude board प्रोवाइड करेगा अब आपको बताना है कि national jude board जो है, वो statutory body है, और अगर statutory body है, तो ये किस act के अंदर बना है क्योंकि ये आपके exam point office से important हो सकता है अब देखिए, इंडिया के बारे में देख लेते हैं, जूट का, तो इंडिया जो है, वो largest producer है जूट का, followed by Bangladesh and China, ये भी आपके लिए एक important information है और अगर major jude production states या producing states इंडिया में देखे तो कौन सा है आसाम, बिहार, वेस्ट बेंगॉल, उडिसा और अंध्रमजन basically आपका जो गंगा और ब्रह्मपुत्रा का जो आप बोल सकते हैं एक तरह से plains है वहाँ पर जो है, इसको खासा होगाया जाता है क्योंकि आपको पता है, जूट के production में और एक बहुत important process होता है जिसको हम लोग rating बोलते है, उसमें जो है flowing river का काफी जादा use है अगर आपने जूट के बारे में पढ़ा होगा तो आपको पता होगा तो इसी कारण जो है यहाँ पर जैसे बिहार, असाम, वेस्ट बेंगॉल, जहाँ पर ब्रह्मपुत्रा, गंगा इनका flow जादा है, तो इस से यहाँ पर इनका cultivation और production जो है, वो easily होता है ठीक है, तो एक चोटा सन news था, जिसको हमने 5 minutes में cover किया ऐसे important news हम लोग 5 minutes में cover करते रहेंगे, दब तक thank you